हेलो बच्चो नमस्कार मैं हूँ नरायन पटेल आपके अपने चैनल पर आज हम यहाँ पर एक इसकीम की बात करेंगे जो इसकीम का नाम है स्रेश्ट छात्रवर्ति योजना ये क्या है कौन एपलाई कर सकता है कब एपलाई करेंगे और इसकी परिच्छा कब है और इसके क्य क्या फाइदे हैं यह सारी चीजे हम आपको बहुत डिटेल में नजा करके ब्रीफ कर देता हूं उसके बाद इस समय इसका फॉर्म भी भारा जा रहा है तो आप अगर इस पर आ गया है तो इस वीडियो को आप ध्यान पूर्वक सुने और तभी आप इसका लाव ले पाएं अधिकारिक्ता मंत्राले के द्वारा यानि भारा सरकार के द्वारा सुरू की गई है और ये उन बच्चों के लिए है जो अनुसूचित जाती के लिए हैं अर्थात जो बच्चे सी के हैं ये सिर्फ उनके लिए ही हुजना है अगर आप सी के नहीं है तो आप इस वीडियो वे गवर्मेंट ने भारत के 300 बच्चे यानि कक्षा 9 और कक्षा 11 में पढ़ने वाले पूरे भारत से 300 बच्चों का इसमें चैन किया जाता है और वो भी जो भारत के रेजिडेंशियल स्कूल है जाने माने स्कूल यानि भारत के आप किसी भी स्कूल में जो बोर्डिंग स्क कुछ मुप्त होता उसमें आप पढ़ाई अपनी कर सकते हैं और ये सभी जो इसकूल होते हैं वो CBSE बोर्ड द्वारा होते हैं इसके अलावा जब भी आपका इसमें चैन होगा चैन के लिए इसमें परिक्षा जो होती है वो NTA कराती है यानि राष्टिय प्रवेस परिक्षा जो जेई और नीट की परिक्षा कराती है उसी के थूँ इसकी परिक्षा ली जाती है जो बच्चे इस परिक्षा को पास कर लेते हैं उनके लिए एक छोटे से ब्रिज कोर्स की विवरस्था की गई है जो तीन माह की होती है और इस तीन माह में आपको उन बच्चों की बरा कि जमिक मते जानेर को SOC305 में किaxis जृ करता हुँ कि आगर कच्छा 9 में आ जांगा तो आपको 10 के स्कूल है उनमें गवर्मेंट आपकी फीस भी भरेगे और समय समय पर आपको वाच भी करेगी और यह सारी फीस आपके प्रथमतिमाही में ही उस कॉलेज को जो डिपोजिट हो जाएगी इसके लिए आपको कोई जंजट नहीं करना है तो आईए हम आपको अपनी स्क्रीन प देखें कब से इसका यह आपका यहां पर दिखा रहा है स्कीम 2023 ठीक है तो 2023 में आपके जो भी फार्म है वह हमने पहले आपको बता चुका था 3000 सीट के लिए कच्छा 9 और 11 में जो बच्चे जा रहे हैं उनके लिए इसकीम है और इसके अलावा आप देख सकते हैं यह फार् 20 माई के मध्य फार्म पढ़ेंगे जिनने आप यहां पर डाल सकते हो ठीक है इसके बाद आप दूसरी चीज यहां पर देखेंगे कि भारती जो भी राज्यों की सिटी हों उन सम्में परिच्छा के इंदर भी बनाए गये हैं और अगर इसके हम एक्जामिनेशन की बात करे तो इसका जो एक्जामिनेशन होगा वो आपका 18 जून 2023 को होगा और अगर एड़मिट कार्ट की बात करें तो 14 जून से यह डाउनलोड होना सुरू हो जाएंगे ठीक है तो एनॉसमेंट आप सिटी यह देखें 5 जून को कौन कौन से सिटी है जिनमें आपको मिलेगा वो सा 5 बजे तक परिच्छा होगी और यह आफ लाइन होगी और उसमें बाइलेंगल होगी मतलब इंग्लिस और हिंदी दोनु में आप परिच्छा दे सकते हैं दूसरी बात इसका जो हमारा यह जो इसकी वेब साइट है वो है देखें आपको दी गई है nta.ac.i आप या फिर स्र nta.nic.in पर भी जाकर के देख सकते हैं तो इसका फॉर्म भरने से पहले कोंकों से इंट्रक्शन से हैं और फॉर्म कैसे भरें उसको लेकर के हम इनकी जाते हैं विपसाइट पर और आपको दिखाते हैं एक एक चीज अब आप गूगल अथ्वा पर जाकर के आपको लिखना क यह देखे मैंने उपर आपको लिखके बताया है कि s h r e s h t a dot n t a dot n i c dot in जैसे देखे मैं इस वेबसाइट पर आपको क्लिक करके यहां पर दिखा रहा हूं अब मैंने इसको क्लिक किया तो क्लिक करने पर आपके साथ ने यह देखे पूरी वेबसाइट जो है यहां से खुल जाएगी और इस वेबसाइट के खुलते ही आप यहां से देर सारी जानकारी देख पाएंगे सबसे पहले यहां पर आपको मिलेगा यह public notice यह मैंने download करके आपको पहले ही पढ़के सुना चुका हूँ और introduction भी आप देख चुके अब मैं बात यहां पर करता हूँ कि apply online तो आप apply करने से पहले इसमें देखे क्या क्या तो चलिए मैं apply के लिए यहां पर click कर देता हूँ जैसे मैं देखे यहां पर click करूँगा आपके सामने राष्टी एजनसी पूरा यह लिख करके आएगा तो यहां पर दो step में आपका apply for online registration फिल online application form तो पहले हम इसमें क्या क्या साउधानिया पूरा हम देखेंगे और देखने बाद अब देखेंगे हम यहां पर सबसे पहले new registration करने जारे हैं यही फाम भरना है तो मैं new registration पर click कर देना जैसे यह आप click करेंगे तो आपके सामने कुछ interactions खुल करके आएगे वो देखें हिंदी और अंग्रेजी दोनों में लिखें जिन्हें आप पढ़ सकते हैं कि अभ्यरती आवेदन पत्र भरने से पूर्व करप्या दिये गए निर्देश परक्रिया एवं सूचना विबरानिका को ध्यान पूर्वक पढ़े पढ़ने के लिए देखें उन्होंने पहले बता दिया है कि अभ्यरती स्रेश्ट 2023 के लिए आउनलाइन आवेदन केवल स्रेश्ट के अधिकारिक वेबसाइट जो अभी जिस पर आप गए थे स्रेश.nta.nic.in के माध्यम से ही कर सकते हैं कोई दूसरी इसके नहीं दी गई दूसरा है आवेदन परक्रिया आउनलाइन आवेदन करने के लिए दो चलणों के लिए दो चलण आपको पालंग करने होंगे जिसमें पहला जो चलण आपका है ये इसको ध्यान पूरवग आपको पढ़ना में पढ़के आपको बता भी दे रहा हूं कि नोट क्या करना है अभ्यरती आनलाइन आवेदन पत्र भरते समय बीवर्णों को प्रविष्टि करें जो कुंजिका बनाने कुंजिका का मतलब हो त्यार हो जाएगा और आपको वहां पर एक आवेदन संख्या भी मिल जाएगी जिसे आप नोट कर लेंगे यहां पर आपको जो आप यहां पर आवेदन संख्या उसे आप नोट कर लेंगे जूत्रा जो अपने पासवर्ड बनाया उसे भी नोट कर लेंगे भविष्ट में जो भी आप query करेंगे इनकी आवस्यक्ता आपको पड़ेगी और ये करने के बाद दूसरा आप अपने farm को भर सकते हैं फोटो आपकी लगनी है बताया जारा हाली किछी फोटो होनी चाहिए जो JPG प्रारूप में होनी चाहिए 10KB से लेकर 200KB के बीच होनी चाहिए इससे उप मतलब यह तीन चीज़े आपको रखना है दूसरा इसके बाद बताया जा रहा है तस्वीर हस्ताक्षर प्रमाण पत्र की छाया प्रति सही अप्लोड करें क्यों सुधार की सुभधा नहीं दी जाएगी अनि अब इसमें सुधार आप यह सोचे कि अभी मैं कुछ भी भर बाद में सुधार कर लूँगा ऐसा नहीं है तो इसमें आप आनलाइन जो इसका जो पासवर्ड आपको चुनना है इसके लिए आपको कैसे चुनना यह फिर सारी चीज़े यहां पर बताई गई है करेक्टर आपको आठ से तेरा लेने है उसमें आपको लोर भी लेना है अक्षर भी लेना और इस्पेसल करेक्टर भी लेना पड़ेगा चले मैं आपको बता देता हूं अगर आपका मालिया आठंक को आपको करना है मालिया आपका नम सुरेश तो आप सीधे S बड़ा बना दीजेगा यह आपके S U R E S H मालिया सुरेश आपने लिख दिया बढ़ 10-11 यह जो है आपका करेक्टर का एक स्टांग पासवर्ड त्यार हो जाएगा और आप इस तरीके से अपना एक पासवर्ड जरूर बना लिजेगा जैसे पासवर्ड बनेगा फिर और सारी चीजें इसको पढ़ लिजे जैसे आप इसको क्लिक करें कि हाँ हमने उपर सब कु आगे नहीं भरेंगे नहीं बढ़ पाएंगे चलि मैं क्लिक कर देता हूं जैसे मैं क्लिक करूंगा इसके बाद देखे आपके सामने पूरा एक फार्म परसनल डीटेल आपको भरनी है परसनल डीटेल में आपको कोई अलग से चीजे नहीं भरनी है परसनल में परसनल डीट के लिए आपको यहां पर क्लिक करना रहेगा कि कितनी आप एक डाल देंगे माईना कौंसा माले दूसरा फरवरी है यह कौंसा माले 2009 डाल देंगे उसके बाज जब आप लिंग की बारी आएगी मेल या फीमेल वह आप यहां से डाल देंगे आइडन्तिफिकेसं आप कोई भी एक ऐसा प्रमार्ण पत्र चाहाएं आपके पास पैन काड हो रसन काड हो पासपोरो स्कूल का आइडी काड हो इन मेंसे कोई भी चीज़े आप ले सकते हैं आप यहाँ पर डालेंगे या आप कहीं बाहर रहे हैं आप घर का पता पता चला आप बिहार के रहने वाले हैं और आप इस समय लखनों पर रुहरएं तो लखनों का यहां प्रिष्थानी पता दे देंगे देश अपना लगाई लेंगे इंडिया है और लगाने के बाद आप अपने राज भी Select कर लेंगे राज Select करने के बाद अपना जिला भी उसमें से अना आप आजएगा पिंकोड भी आ जाएगा और अपना कोई एमेल यहां पर अवस्ची डालेंगे और दूसरा email अपना यहां पर यहीं कोई है कि जो आप email डालेंगे वही email आप दुबारा दूसरे में डाल देंगे और फिर अपना सबसे जो महात्रोपूर दस्तावेज है नंबर है अपना mobile number आप जरूर इसमें डालेंगे क्योंकि फर्दर जब भी आप कुछ भी कोई भी query क होने की संभावना यह उसमें और दूसरा एक number और भी दे दे कि आपके दोनों number पर सूचना मिलती रहे नहीं आप दो number यहां पर दे सकते बरतर मानी 2009 आपको एक इस्टांग पास्पट मिल जाएगा फिर यहां पर लिख देंगे ठीक है फिर आप यहां पर देखे कोई भी प्रस्न आप which website do you really visit what is the name of your first school तो आप याद कर लेंगे कोई भी स्कूल अपना डाल करके यहां पर जैसे ही डालेंगे तो इससे होगा क्या आप अगर पास्पट भूल जाते है तो आप उसको recover कर पाएंगे और उसके बाद आपके सामने कैप्चा आ जाएगा जिसे आप पढ़ लेंगे अगर यह कैप्चा डालेंगे और कैप्चा डालने के बाद आप सम्मिट करेंगे और आपका form सम्मिट हो जाएगा तो यह छोटी सी जानकारी थी जिसे हमने बताया संबहता है जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो हमारे वीडियो को कर दीजिए लाइक औ आप तक मिलती रहेंगी और इसका कैसा पेपर आता है उसका मॉडल पेपर भी में लेकर बहुत जल आ रहा हूं जाहिंद बंदुल